हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं sona blw precision की as an Sona comms. Quickly analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो सोना कॉम्स में आप देख रहे होगे स्टॉक में एक अच्छा खासा बुलिश मोमेंटम देखने को मिला आज और सही चलते हुए नजर आया। स्टॉक में सात परसेंट का मूव था, बट कहीं ना कहीं डे एंड पे सेल ऑफ ज़्यादा देखने को मिला क्योंकि मार्केट थोड़ा प्लंज डाउन होते हुए नजर आया। अदरवाइज यहाँ पे जो फॉर्मेशन है वो काफी सिंपल है, नीचे जब भी स्टॉक आता है तो एक्यूमुलेशन होता है, फिर ऊपर रिटर्न्स बुक होते हैं और यही फॉर्मेशन स्टॉक में चलती हुई नजर आ रही है। जिगजैग की ये फॉर्मेशन बहुत कारगर है और स्टॉक इसी रेंज को फॉलो करें काफी लंबे टाइम से। ये रेंज अभी से नहीं बनी है, ये रेंज अगर आप देखें तो यहाँ पे जो रेंज बनती हुई नजर आई है ट्वेंटी थ्री अक्टूबर से बनी हुई है और इसी रेंज में इसी पैटर्न में स्टॉक चलते हुए नजर आ रहा है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है कि जब भी स्टॉक इस लेवल के करीब आता है सेवन हंड्रेड के इधर सेवन फिफ्टीन के आसपास, यहाँ पे सेल ऑफ देखने को मिल जाता है अपन को। आज भी वही हुआ, यहाँ पे सेवन हंड्रेड का लेवल सस्टेन करने में दिक्कत हुई, सेवन जीरो सिक्स के आसपास से सेलिंग देखने को मिल गई अपन को यहाँ कहीं, और इसके ऊपर स्टॉक नहीं जा पाया तो क्लोजिंग फिर नीचे की दिशा में ही हुई और सिक्स एट्टी के आसपास क्लोज हो गया। वेल स्टॉक में बुलिश मोमेंटम अच्छा था, वॉल्यूम भी अच्छा था, but due to market sell off कहीं ना कहीं यहाँ पे अफेक्टेड देखने को मिला अपन को, ये स्टॉक अफेक्ट रहा है उससे। तो नेक्स्ट सेशन में क्या होगा कि स्टॉक जब मूव करेगा तो सेवन हंड्रेड उसका पहले ही टारगेट रहेगा, ये सस्टेन करता है तो next target in the same line will be seven fifteen, क्योंकि सेवन फिफ्टीन एक मेजर हर्डल का काम करा ऑलरेडी, पिछले तीन से चार बार सेवन फिफ्टीन एक रेजिस्टेंस का काम किया। और उसके पहले आप देखें तो जो स्टॉक का हाई है वो एट थर्टी नाइन के अराउंड है, और यहाँ पे भी अगर आप देखें तो सेवन फिफ्टीन के अराउंड इस रेंज पे आसपास काफी सपोर्ट बने और यहाँ से फॉल ऑफ भी काफी देखने को मिला है। जैसे ही सिक्स एट्टी का लेवल ब्रेक होता है तो एक, एक बड़ी सेलिंग नीचे की दिशा में आती है, तो इंपॉर्टेंट लेवल है। जब तक ये सेवन ट्वेंटी फाइव सस्टेन नहीं करता है तब तक स्टॉक में कोई ऊपर की दिशा में बड़े लेवल्स नहीं देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे जो चीज़ है कि ऊपर इस लाइन को एक्सटेंड करते हैं, जो चैनल के अंदर टारगेट आएंगे वो तब आएंगे जब सेवन ट्वेंटी फाइव सस्टेन हो जाएगा, जो कि ऊपर की दिशा के लिए टारगेट है। जब स्टॉक सात सौ सस्टेन कर ले, सात सौ पंद्रह सस्टेन कर ले, तो ये लेवल रहेगा सस्टेन के लिए। ये सस्टेन होता है तो एक स्ट्रॉन्ग बाइंग देखने को मिलेगी स्टॉक में, और फिर जो टारगेट होगा अपना वो जाएगा सेवन फिफ्टी, और चैनल के अंदर जो फाइनल टारगेट आएगा वो आएगा सेवन सेवेंटी फाइव यहाँ कहीं। तो ऊपर की दिशा में अभी स्टॉक को जब चलना है सेवन सेवेंटी फाइव तक तो चौदह परसेंट के रिटर्न्स निकल के आएंगे। चौदह परसेंट के रिटर्न में वेल हालांकि टाइम है सडनली तो नहीं निकलेंगे, बट यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस तब आएगा इन्वेस्टर्स के अंदर जब सेवन ट्वेंटी फाइव सस्टेन कर लेगा, क्योंकि ये रिवर्सल काफ़ी हो रहा है सेवन फिफ्टीन से, इसीलिए तो यहाँ पे सस्टेन हो जाएगा, एक बार ही बेस बन जाएगा तो फिर अच्छा चलते हुए नजर आ सकता है। तो ऊपर की दिशा के ये सारे अब रेजिस्टेंस हो गए हैं। और बात आती है कि नीचे में आप सपोर्ट कहाँ है, तो बाय एनी मीन्स अगर यहाँ से छोटा मोटा पुल बैक बनता है तो सेवन सॉरी सिक्स सेवेंटी फाइव के आसपास यहाँ सपोर्ट बनेगा, और फर्दर अगर ड्रॉप डाउन देखता है तो सिक्स सिक्सटी टू, ये दो ही सपोर्ट लेके चलते हैं, इसके नीचे नहीं जाना चाहिए स्टॉक को, क्योंकि काफ़ी दिनों बाद बुलिश मोमेंटम देखने को मिला, यहाँ से काफ़ी सेल ऑफ देखने को मिल रहा था इसी वजह से। तो अगर ये ऐसे मूव से चलता है तो ऊपर की दिशा अगर पकड़ रहा है तो सेवन ट्वेंटी फाइव के बाद ही बाय करिए, फिलहाल आप होल्ड ऑन करके रखिए, क्योंकि रेजिस्टेंस ऑलरेडी दो तीन बार हो चुकी है, तो सेवन सिक्सटीन यहाँ निकलने में फिर से दिक्कत होगी, आज भी हुई है। तो अगर कोई बाइंग करना चाहते हो ऊपर की दिशा में तो सेवन ट्वेंटी फाइव सस्टेन होने के बाद बाय करिए, तब आपका थोड़ा बेटर रहेगा कि यहाँ पे सपोर्ट बन जाएगा, तब फिर ऊपर की दिशा निर्धारित होना आसान होगी। तो कुछ ऐसे चलते हुए नजर आ सकता है।